हेलो दोस्तों, welcome back to my new vlog. दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूँ उसके अंदर देने वाला हूँ इन्फॉर्मेशन। आप अगर इंडिया के या फिर बाहर किसी भी एयरपोर्ट पर आप ट्रैवल कर रहे हैं और आपने अपना कोई बैग चेक इन कराया है या फिर नहीं कराया है, तो आप कैसे एयरपोर्ट के अंदर अपना Baggage Belt जान सकते हैं और कहाँ से आपको बैगेज कलेक्ट करना है, क्या belt number रहेगी और कैसे आप दोबारा से कंफर्म कर सकते हैं Baggage Belt अगर कोई Baggage Belt चेंज होती है। और अगर आपने कोई बैग चेक इन नहीं कराया है तो आप कैसे एग्जिट कर पाएंगे एयरपोर्ट से, तो वो सारी जानकारी दूंगा आज इसी ही वीडियो के अंदर। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो शायद और कोई वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों अगर आपको इंडिया के अंदर किसी भी एयरपोर्ट पर कोई भी इशू, कोई प्रॉब्लम, कोई कन्फ्यूज़न होता है तो आप मेरे किसी भी वीडियो पे कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर आपको सोल्यूशन देने की कोशिश करूँगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अभी मैं हूं दिल्ली में terminal3 एयरपोर्ट पर। अगर आप कोई भी डोमेस्टिक फ्लाइट करते हैं और terminal3 पर लैंड करते हैं तो इस तरह से एस्केलेटर से आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद जैसे ही आप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो दोस्तों आपको सारे साइन बोर्ड, सारी बैगेज इंक्वायरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। वैसे तो फ्लाइट में एयर होस्टेस भी आपको Baggage Belt बता देते हैं अगर आप पूछेंगे, बट फिर भी आपको क्रॉस चेक करना है। कई बार Baggage Belt चेंज हो जाती है। आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में इतना बड़ा स्क्रीन लगा हुआ है जिसमें आपके फ्लाइट के आने का टाइम, आपकी कौन सी एयरलाइन है, क्या flight number है, कहाँ से आप आ रहे हो और आगे belt और स्टेटस डिले है या नहीं। Belt अभी कोई भी मेंशन नहीं है क्योंकि अभी कोई भी फ्लाइट डोमेस्टिक में नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप अपना बैगेज चेक कर सकते हैं अराइवल हॉल में पहुंचने से पहले। तो दोस्तों फिर आप थोड़ा सा जब आगे बढ़ते हैं तो आपको फिर से साइन बोर्ड सब चीज़ दिखने वाली है। और दोस्तों यही आपको फॉलो करना है, चाहे आप इंडिया के किसी भी एयरपोर्ट पर हो। तो इस तरीके से आप Baggage Belt स्क्रीन में चेक कर सकते हैं। अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको सारे sign board. International transfer desk के लिए लेफ्ट हैंड साइड पे जाना है, टर्मिनल 1 और 2 के लिए राइट हैंड साइड, और बैगेज और एग्जिट के लिए भी आपको राइट हैंड साइड पे जाना है। तो दोस्तों आप किसी भी एयरपोर्ट पर अगर हैं तो अराइवल हॉल जाने से पहले आपको इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देती है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई होती है कि आपके Baggage Belt कौन सा है। और अगर आपको कोई भी Baggage Belt शो नहीं होता है और आप नहीं समझ पाते हैं इन स्क्रीन को, उसके लिए भी हर एयरपोर्ट पर एक इन्फॉर्मेशन डेस्क बना हुआ होता है। तो दोस्तों जैसे ही आप अराइवल हॉल की तरफ बढ़ेंगे terminal3 एयरपोर्ट पर डोमेस्टिक फ्लाइट करके आने के बाद आपको फिर से साइन बोर्ड दिखाई देंगे फर्स्ट एड, लाउंज, होटल और एग्जिट के लिए। तो दोस्तों जब आप आगे की तरफ आते हैं जहां पर पूरा Baggage Belt एरिया है जिसको अराइवल हॉल बोलते हैं, जहां पर सभी फ्लाइट्स के बैग आते हैं, वहां पर जाने से पहले फिर से आपको स्क्रीन एक दिखाई देगी जिसके ऊपर सारी बैगेज इंक्वायरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाने वाली है। तो ये बड़ी वाली स्क्रीन जो आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया, इसके अंदर भी सेम चीज़ें आपको दी हुई हैं, कितने बजे फ्लाइट आई है, कौन सी एयरलाइन है, क्या flight number है, कहाँ से आ रही है और belt और उसका क्या स्टेटस है, डिले है या नहीं। तो अगर belt number मेंशन होता है तो आप देख सकते हैं 4 5 6 7 8 तक डोमेस्टिक की बेल्ट है लेफ्ट हैंड साइड पर। और वहीं अगर आप देखना चाहेंगे दूसरी साइड, अभी कोई भी फ्लाइट नहीं आई है डोमेस्टिक की तो कोई भी बेल्ट नंबर मेंशन नहीं है। और राइट हैंड साइड पर आप देखेंगे तो आपको फिर से बेल्ट दिखाई देंगी वन, टू और थ्री। तो ये सारी Baggage Belt है। अगर आपका बैगेज है तो इन्हीं वन से लेके एट तक किसी बेल्ट पर बैग आपका आने वाला है। बस आपको आपका flight number पता होना चाहिए। और अगर आप बिल्कुल नहीं पढ़ पाते हैं स्क्रीन तो उसके लिए भी आपको थोड़ा सा आगे जाके इंफॉर्मेशन डेस्क पड़ेगा। अगर आपकी फ़्लाइट डिस्प्ले नहीं हो रही है स्क्रीन में या फिर आप नहीं पढ़ पा रहे हैं कि कौन से Baggage Belt पे बैग आ रहा है, तो फिर सामने आपको ये इंफॉर्मेशन डेस्क मिल जाने वाला है। यहाँ पर आप आएंगे, अपना बोर्डिंग पास दिखाएंगे तो वो लोग आपको Baggage Belt number बता देंगे। जिन लोगों का बैगेज है वो अपना बैगेज कलेक्ट करने के बाद फिर सामने ट्रांसफ़र के लिए और एग्जिट के लिए आगे की तरफ बढ़ेंगे यहाँ से। और जिन लोगों का बैगेज नहीं है एयरपोर्ट एग्जिट करने के लिए उनको भी इसी डायरेक्शन में आगे बढ़ना है। तो दोस्तों एग्जिट के लिए जब आप जाते हैं अपना बैगेज लेके तो उसके सामने भी जैसे ही आप एग्जिट करेंगे, इस ग्लास डोर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्टाफ मिलेंगे खड़े हुए। तो जैसे ही आप एग्जिट करते हैं फिर से आपको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाने वाली है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे टैक्सी के ऑप्शन अवेलेबल है। मेट्रो के लिए कहाँ पर जाना है, टर्मिनल वन टर्मिनल टू के लिए कहाँ जाना है, कार रेंटल्स के लिए कहाँ पर जाना है, और दोस्तों ऐप बेस्ड यानी कि ओला उबर के लिए कहाँ पर जाना है, फर्स्ट एड लाउंज, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ दी हुई है। और प्लस आपको टर्मिनल वन और टू की फ्लाइट के स्टेटस भी यहाँ से पता चल जाएंगे। उसके लिए भी आप देख सकते हैं टर्मिनल वन की डिस्प्ले लगी हुई है और टर्मिनल टू की। तो एग्जिट करने के लिए आप सीधा जब ये सारी इन्फॉर्मेशन आप पढ़ लेंगे आपको डायरेक्शन मिल जाएगा। ये पढ़ने के बाद आपको दोस्तों इस एग्जिट के सामने ही गेट नंबर वन, टू और थ्री पढ़ने वाले हैं, जहां से आप एयरपोर्ट एग्जिट कर सकते हैं अगर आपकी कोई फ्लाइट नहीं है terminal3 से। और अगर टर्मिनल वन या टू से फ्लाइट, आप देख सकते हैं सामने तीन नंबर गेट है, उसके बराबर में राइट हैंड साइड पे एक टू नंबर गेट है और उसके बराबर में ही गेट नंबर वन है। इन तीनों गेट से आप एग्जिट कर पाएंगे एयरपोर्ट को। तो दोस्तों अभी कोई भी फ्लाइट नहीं आई थी, लेकिन अब मैं दोबारा से आपको डिस्प्ले दिखा देता हूं कि कैसे Baggage Belt number शो करता है। तो अभी मैं आपको दोबारा से डिस्प्ले पर लेके जाने वाला हूं, क्योंकि अभी काफ़ी सारी फ़्लाइटें आ चुकी हैं terminal3 पर। वो मैं आपको अब डिस्प्ले में दिखाने जा रहा हूं किस तरीके से लोग अपना Baggage Belt चेक करते हैं और अपना बैगेज कलेक्ट करते हैं। तो दोबारा से ये स्क्रीन आप देख लीजिए बैगेज इन्फॉर्मेशन की। अब आप देख सकते हैं, पहली आप देखें तो ये फ्लाइट आई है आपकी एयर इंडिया की ए आई फोर फाइव फोर जो अमृतसर से आई है। सेवन नंबर बेल्ट पे इसका बैगेज आ रहा है। उसके नीचे जो है उसका Baggage Belt है नंबर एट, उसके नीचे बैगेज नंबर, अ, टू है एयर इंडिया की फ़्लाइट। इस तरीके से Baggage Belt number मेंशन होता है और आप ये Baggage Belt पढ़ के सीधा अपने ही बेल्ट पर जाएं बैगेज कलेक्ट करने के लिए। फिर भी अगर कोई आपको बैगेज नहीं मिलता है या फिर आपको कोई कन्फ्यूज़न होती है तो मैंने जैसा आपको बताया सामने ही आपको ये जो आई बटन दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर इंफॉर्मेशन डेस्क है, यहाँ पर आप आ सकते हैं और वो आपकी हेल्प कर देंगे और सामने से आप एग्जिट कर सकते हैं एयरपोर्ट।